Welcome guys, welcome to another learning video. देखिए, आज हम लोग, जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ा होगा कि हम लोग एक चीज़ को डिस्कस करेंगे कि पावर ऑफ साइलेंस क्या है या फिर power of not doing anything, आप इस तरीके से कह सकते हो। क्योंकि देखिए, मार्केट में जब भी हम लोग ट्रेड करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि आपको प्रॉफिटेबल रहना विथ पेशेंस। अब देखिए, पावर ऑफ टेकिंग पॉज, ये जो चीज़ है ना, ये इस, इसकी काफ़ी इम्पोर्टेंस है, या फिर आप इसे साइलेंस कह, कह सकते हो। मैं इसे लिख देता हूँ। ये चीज़ें जब आप बहुत अच्छे से समझोगे तो आपकी trading immensly इंक्रीज होने वाली है। Power of taking pause, pause आप ऐसा कह सकते हो, या फिर आप इसे ये कहो कि पावर ऑफ साइलेंस। ठीक है, ये काफ़ी डीप चीज़ है। काफ़ी जब आप, आप समझो कि एक प्रॉपर ट्रेनिंग के बाद, आप जब प्रॉपर ट्रेनिंग ले लेते हो, उसके बाद आप किसी एक लेवल पर पहुंचते हो जहां पर आपकी वीकनेस होती है कि आपकी कंसिस्टेंसी नहीं आ रही है। ठीक है, प्रॉब्लम्स ये है कि कंसिस्टेंसी, आप प्रॉफिटेबल हो, प्रॉफिटेबल हो लेकिन आपकी कंसिस्टेंसी जो है वो इंक्रीज नहीं हो रही है। जो आपकी एक्यूरेसी है, जैसे मान लो कि आप एक किसी भी मेथड से आप ट्रेड करते हो, ठीक है, तो आप प्रॉफिटेबल तो हो गए हो, लेकिन आपको प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही है? ये वीडियो खासकर उनके लिए है कि आप प्रॉफिटेबल हो लेकिन आपकी जो एक्यूरेसी है, समझो आज आप 70% से हो, वो 90% कैसे जाएगी? मतलब आपका बायसनेस किसी एक सिंगल डायरेक्शन में अपसाइड या फिर डाउन साइड किसी एक तरफ आप क्रिएट करते हो कि ठीक है, आपके जो डायरेक्शन है वो बाइंग साइड है आइदर या फिर सेल साइड है, तो आप 100% कंफर्म, क्योंकि देखिए जब तक आप कंफर्म नहीं होगे, डायरेक्शन की क्लैरिटी नहीं होगी, आपकी कंसिस्टेंसी इंक्रीज नहीं होगी, कंसिस्टेंसी इंक्रीज नहीं होगी तो फिर आप प्रॉफिटेबल नहीं होगे इन द लॉन्ग टर्म। तो आपका क्या है कि डायरेक्शन की क्लैरिटी होना, तो ये चीज़ें कैसे होंगी? यहाँ पर ये चीज़ आती है कि पावर ऑफ टेकिंग पॉज। अब ये क्या चीज़ है, जब ये चीज़ काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को भी प्रॉब्लम, इनफैक्ट मुझे भी trading में ये चीज़ें प्रॉब्लम हुई, तो मैंने इस चीज़ को जब अप्लाई किया तो ड्रास्टिकली चेंज मैंने देखा, ड्रास्टिक चेंज। मतलब आप जिस भी तरीके से ट्रेड कर रहे हो ना, आप, आपकी जो trading जर्नी है वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होने वाली है इस चीज़ को लेकर के, और इसी चीज़ को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब देखिए, पावर ऑफ टेकिंग पॉज क्या है। देखिए, मार्केट के दो ही नेचर हैं, मार्केट के सिर्फ दो नेचर हैं। द फर्स्ट नेचर ये है कि मार्केट आइदर वोलेटाइल रहेगा, इस तरह से मार्केट में मूवमेंट आपको दिखेगी। और second, market will be non volatile, मतलब मार्केट रेंज बाउंड, ठीक है, इस तरह के ही स्ट्रक्चर्स, मतलब आप जिसे कंटेन कर सकते हैं। तो सिर्फ दो ही नेचर है, मार्केट एक फेज से दूसरे फेज में हमेशा अपनी जर्नी करता है, ठीक है। ये है आपका फर्स्ट फेज। अगर मार्केट वोलेटाइल है, यहाँ पर मैं इसे वी से सिंबलाइज करता हूँ और इसे मैं एन वी से करता हूँ, तो अगर मार्केट वोलेटाइल है तो वो किस तरफ जाएगा, नॉन वोलेटाइल होने की तरफ। और अगर मार्केट नॉन वोलेटाइल है, मतलब मार्केट रेंज बाउंडेड है, तो वो किस तरफ जाएगा, वोलेटाइल होने का। सिर्फ दो ही चीज़ें हैं मार्केट में। अब एक स्मार्ट ट्रेडर वो क्या करता है, उसकी एंट्री कहाँ पर होती है मार्केट में, आप बताओ कि कहाँ पर। ठीक है, वोलेटाइल एक ट्रेडर को वोलेटाइल एनवायरनमेंट चाहिए, उसे वो एक मार्केट चाहिए जिसमें मार्केट ट्रेंडिंग हो, लेकिन एंट्रीज जो प्लान की जाती है या फिर जो एक आपको जो कंसिस्टेंसी चाहिए, तो आपकी एंट्री हमेशा नॉन वोलेटाइल मार्केट में होनी चाहिए। नॉन वोलेटाइल मार्केट में हमेशा एंट्री होनी चाहिए, और जब मार्केट वोलेटाइल हो तो प्रॉपर लेवल्स पर आपको प्रॉफिट्स को बुक करने चाहिए, ठीक है, प्रॉपर लेवल्स पर आपको प्रॉफिट्स को बुक करने चाहिए। ये चीज़ आपको समझनी है। तो अब हम लोग इस चीज़ को देखते हैं कि हम लोगों ने ये समझ लिया कि POWER OF TAKING PAUSE और POWER OF SILENCE, ये ज़रूरी तो है कि अब इस चीज़ों को हम लोग इम्प्लीमेंट कैसे करें चार्ट पर। ये जो कंसेप्ट्स मैंने आपको बताए हैं, इस, इस चीज़ को हम लोग इम्प्लीमेंट कैसे करें, ये है क्वेश्चन। तो अब देखिए कि ये चीज़ है क्या कि आप एक पार्टिकुलर, सबसे पहले तो आपने ये देखा कि एंट्रीज कहाँ लेनी है। एंट्रीज वैसे इन्वायरमेंट, जैसे कि आप ये HDFC बैंक का चार्ट देख रहे हो। अब हम लोग ये देखते हैं कि देखिए मार्केट यहाँ से क्या है, डाउन ट्रेंड में मूवमेंट हो रही है, मार्केट में मूवमेंट हो रही है, मूवमेंट हो रही है। अब आप बताओ कि अगर आप इस ट्रेंड का हिस्सा बनना चाहते हो, मतलब इस लेवल से मार्केट अगर यहाँ यही ट्रेंड हुआ तो आपकी एंट्री कहाँ होनी चाहिए। आप देखो कि ये वो एरिया है जिसे जब आप कंटेन करते हो, जो मैंने आपको बताया कि नॉन वोलेटाइल, तो आपकी एंट्री अगर यहाँ होती है ना, आप किसी लेवल पर लो, यहाँ लो, यहाँ लो, और जब ये मूवमेंट होती है ये आपके प्रॉफिट्स हुए। तो आपने एंट्री कहाँ की, मार्केट नॉन वोलेटाइल है तो आपने एंट्री की, और आपने फिर एग्जिट कब किया, जब मार्केट नॉन वोलेटाइल से वोलेटाइल हुआ आपने प्रॉफिट बुक किया, फिर से मार्केट जब नॉन वोलेटाइल हो गया आप एग्जिट, मतलब रेंज फॉर्मेशन। अब इस बड़े मूव को आप देखो, आप इस मूवमेंट में का अगर आप पार्ट बनना चाहते हैं, आप एंड आपकी प्रोप्राइटी मेथड से आप फाइंड आउट करते हैं कि ठीक है इस लेवल से मार्केट ऊपर जाएगा, तो आप देखिए कि इसमें आपकी एंट्री कहाँ पर हुई। फिर से मार्केट जब नॉन वेल, इस यही वो बिल्डअप फेज है, वही वो लेवल है जहाँ पर ऑर्डर्स पंच किए जाते हैं। और इसी लेवल को आपको समझना है कि आपकी एंट्रीज हमेशा, एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर की एंट्रीज हमेशा नॉन वोलेटाइल जगह पे होती है और इस लेवल से मार्केट जब ट्रेंड में होता है तब आप प्रॉफिट्स बुक करते हैं। ठीक है, अब ये इस चीज़ को हम लोग कैसे समझें, तो यहीं पर वो चीज़ आती है कि पावर ऑफ टेकिंग पॉज। अब क्या है कि आप ट्रेड करना चाह रहे हो, हर दिन आप कोरिलेशंस करते हो, हर दिन जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें ये चीज़ पता है कि वीकली उन्हें कोरिलेशंस करना है, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो एवरी डे इसमें कोरिलेशंस यूज़ करते हैं। लेकिन अगर हम लोग वीकली लेवल पर कोरिलेंस, कोरिलेशंस को यूज़ करते हैं तो कोरिलेशंस को यूज़ करने के बाद भी हर एक दिन एक ट्रेड्स को फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पर होती है कि मार्केट का जो नेचर है वो नॉन वोलेटाइल होता है और उस लेवल पर जैसे कि अगर हम लोग इस एरिया में अगर एंट्रीज को प्लान करना चाहें तो आप देखिए कि मार्केट रेंज बाउंडेड है, आप कितना भी चाहें इसमें प्रॉफिट्स को एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं। प्रॉफिट्स इसमें से निकलेंगे तभी जब मार्केट यहाँ फिर वापस से ट्रेंड में आएगा। तो इस चीज़ को आइडेंटिफाई करना और आपको प्रॉपर लेवल पर वेट करना, जैसे कि आपने इस ट्रेंड को देखा, वापस एक रेंज फॉर्म हो रहा है, तो patiently power of taking pause का ही मतलब है कि आपको उसको आइडेंटिफाई करना होगा कि मार्केट अभी नॉन वोलेटाइल है, आपको वेट करना है, जब मार्केट ट्रेंड होगा तब आप एंट्री, हर एक डे जो ट्रेड्स हैं उसे अवॉइड करना है। तो वही चीज़ आती है कि पावर ऑफ टेकिंग पॉज या फिर power of silence, no trading zone. आप ऐसा कह सकते हैं कि जहाँ पर नो trading का मतलब ये नहीं है, ऑब्जर्व तो करना ही है, आपके ये वॉच लिस्ट में आप इसे देख रहे हो, लेकिन आप आपकी जो एंट्रीज मार्केट जब नॉन वोलेटाइल हो उसमें आप ले सकते हैं और जब मार्केट वोलेटाइल हो उसमें प्रॉफिट बुक करते हैं। तो टेकिंग पॉज यह है कि रैंडम जो आपके जो हर एक दिन के जो छोटे-छोटे ट्रेंड्स हैं उसको थोड़ा लार्जर व्यू पर देखना है कि कहाँ पे छोटे रिस्क अच्छे रिवॉर्ड ये ट्रेड्स हैं, उसमें जब आप एंट्रीज ले, लेते हो तो फिर आपकी trading इंप्रूव होती है। देखिए एक्यूरेसी का मतलब क्या है, ध्यान से ये लास्ट में बता रहा हूँ, ये प्योर गोल्ड है, इसे अगर आप समझ गए तो। एक अच्छा ट्रेडर का मतलब है कि वो बैड ट्रेड्स को अवॉइड करता है। फिर से मैं इस बात को दोहराता हूँ, एक अच्छा ट्रेडर, एक कंसिस्टेंट प्रॉफिटेबल ट्रेडर, ट्रेडर वही है जो एक बुरे ट्रेड्स को, बैड ट्रेड्स को अवॉइड करता है। अगर आप ये चीज़ समझ गए तो आपको प्रॉफिटेबल होने से कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, एक छोटा सा कम कंसेप्ट है लेकिन बहुत ही इफेक्टिव है, बहुत ही immensly इंप्रूव कर सकता है ये आपकी trading को।
ऑलराइट, तो और बाकी जो एंट्रीज वगैरह हैं ये सारे प्रोप्राइटरी मेथड्स हैं। अगर आप इसे सीखना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो do let me know through email और व्हाट्सएप। ऑलराइट, अगर आपके कंटेंट्स पसंद आते हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियोस को लाइक करिए। Alright, thanks for watching guys.